प्यारे स्टूडेंट्स, मैं Devendra Arya और आज के वीडियो में हम करेंगे प्रश्न बैंक 2021-22 अंग्रेजी विषय की कक्षा दसवीं की जो हम कर रहे हैं हमारे चैनल के माध्यम से सोल्व, उस क्रम में आज हम करेंगे अनसन पैसेज नंबर 4। पिछले वीडियोस में मैं आपको अनसन पैसेज 1, 2 और 3 करवा चुका हूं और बहुत अच्छे से हमने समझा है और हमने बहुत अच्छे से प्रैक्टिस की है किस प्रकार एक अनसन पैसेज को सोल्व किया जाता है, कैसे उससे जो है उत्तर ढूंढे जाते हैं। तो सारी चीज़ों को हमने देखा है बहुत बारीकी से और आज हम पैसेज नंबर 4 करने वाले हैं। तो चैनल पर यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है वीडियो मिलने वाले हैं जो परीक्षा के लिए बहुत ही है ना मददगार साबित होंगे आपके लिए। तो इसको आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। बस इतना ही आपसे कहना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए पैसेज नंबर 4 है। इसमें अब इस पैसेज को करने से पहले यहाँ पर एक थोड़ी सी चीज़ मैं आपको थोड़ा सा एडवांस से बता दूं कि इस पैसेज को करने से पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स यहाँ पर दिए हुए हैं, उन वर्ड्स का यदि हम थोड़ा सा अध्ययन कर ले पहले तो हमें ये पैसेज बहुत अच्छे समझ में आएगा। यहाँ से देख रहे हैं हम सम इंपॉर्टेंट वर्ड्स, ठीक है। यहाँ से तो फ्लाई इनटू का अर्थ क्या होता है? फ्लाई इनटू का अर्थ होता है हिट अगेंस्ट समथिंग, ठीक है। यहाँ तक इसका अर्थ होता है फ्लाई इनटू यानी कि किसी से है ना टकरा जाना, हिट अगेंस्ट समथिंग यानी किसी से सामने से टकरा जाना, इसको फ्लाई इनटू कहते हैं। टेक ऑफ का अर्थ होता है रेडी टू फ्लाई, है ना। टेक ऑफ होता है जैसे प्लेन होते हैं ना, टेक ऑफ उड़ने के लिए तैयार होना। स्लैम्ड का अर्थ होता है push with a lot of force, यानी कि बहुत ज्यादा ताकत के साथ पुश करना, किसी को धकाना। Close shave very important meaning है। क्लोज सेव का अर्थ होता है नेरो एस्केप। नेरो एस्केप का अर्थ होता है कि बाल बाल बचना, है ना, खतरा एकदम से छू के निकल जाना। ग्लेयर का अर्थ होता है लॉन्ग एंग्री लुक, है ना, बहुत ही लंबा या गुस्से वाला जो लुक होता है उसको ग्लेयर कहते हैं। और दूसरा है स्कैनर। स्कैनर यानी कि a device for examining something, यानी कि ऐसा डिवाइस जिससे किसी चीज को एग्जामिन किया जाता है, स्कैन किया जाता है, उसको स्कैनर कहते हैं। ऑब्स्टेकल्स का अर्थ होता है हिंडर्स यानी बाधाएं। स्क्रीचिंग का अर्थ होता है लाउड हाई अनप्लीजेंट साउंड, बहुत ही ऊंचा तेज, है ना, और अनप्लीजेंट यानी कि जो सुनने में बहुत कर्कश लगे, अच्छा नहीं लगे, उसे अनप्लीजेंट साउंड को हम बोलते हैं स्क्रीचिंग। हल्ट का अर्थ होता है स्टॉप शेड्यूल्ड, यानी कि थोड़ी देर के लिए रुकना, कहीं पे पड़ाव डालना, फिक्स्ड हो जाना, है ना, according to the time table के अनुसार। कैजुअलिटी का अर्थ होता है विक्टिम्स, विक्टिम यानी कि कैजुअलिटी यानी कि आपदा, है ना, दुर्घटना या पीड़ित होना किसी से। बे का अर्थ होता है marked section of ground, ground के ऊपर एक ऐसा सेक्शन बना होना, इनसाइड या आउटसाइड बिल्डिंग, बिल्डिंग के अंदर है बिल्डिंग के बाहर, जहां पर हम पार्किंग कर सकें, किसी चीज को स्टोर कर सकें, उसे बोलते हैं बे, ठीक है।
इसके बाद में नंबर आता है लास्ट मीनिंग है ग्राउंडेड। ग्राउंडेड का अर्थ होता है to prevent an aircraft from taking off. किसी भी एयरक्राफ्ट को यानी कि विमान को उड़ने से रोकना यानी कि उसको ग्राउंडेड कर देना। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स हमने देख लिए। अब पैसेज में ये सारे वर्ड हमको मिलने वाले हैं, इससे हम पैसेज को यानी अब हमने इनको देख लिया तो पैसेज को हम आसानी से समझ जाएंगे। तो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं पैसेज नंबर 4 कि a flock of birds flew into. अभी हमने एक मीनिंग देखा था फ्लाई इनटू, फ्लाई इनटू की सेकंड फॉर्म होती है फ्लू इनटू। ठीक है, तो a flock of birds flew into an IndiGo Airbus about to take off at Patna this morning. यानी यहाँ पर लेखक हमसे कहते हैं कि पट, आज सुबह पटना में एक जो इंडिगो, इंडिगो एक जिसे एयरलाइंस की कंपनी है उसका नाम है इंडिगो, उसकी एक एयरबस, एयरबस यानी कि बड़ा लार्ज जो विमान होता है उसको एयरबस कहते हैं कि आज सुबह पटना में इंडिगो एयरबस का एक जो विमान था उससे पक्षियों का एक झुंड, फ्लॉक ऑफ बर्ड्स यानी पक्षियों का झुंड फ्लू इनटू हो गया, यानी कि भैया टकरा गया, अगेंस्ट हो गया, उससे टकरा गया सामने से आके, है ना। अभी हमने पढ़ा था कि आज सुबह पटना में इंडिगो एयरबस जो थी उससे पक्षियों का झुंड आके टकरा गया। अबाउट टू टेक ऑफ यानी कि वो टेक ऑफ होने ही वाला था, यानी कि उड़ान भरने ही वाला था, उड़ने ही वाला था उस समय। And damage the plane's engine before the captain slammed the emergency brakes. और उसने क्या कर दिया, डैमेज कर दिया प्लेन के इंजन को before the captain slammed the emergency brake, यानी कि जब तक कैप्टन जो है, जो वाम-, जो विमान था उसको उड़ाने वाला जो था कैप्टन, है ना, पायलट उड़ाता है और कैप्टन उसके साथ रहता है, तो कैप्टन जो है उस, जो साथी सहयोगी रहता है पायलट के साथ में, जो मदद करता है उड़ाने में, उसने ब्रेक लगाए उसके पहले ही वो पक्षी का झुंड आके उससे टकरा गया। इमरजेंसी ब्रेक लगा था वो आपातकालीन ब्रेक से, उसके पहले ही वो पक्षियों का झुंड आके टकरा गया और उसके इंजन को डैमेज कर दिया आज सुबह पटना में। The close shave has again forced the glare on the airport already under the scanner for obstacles in its landing approach path. The close shave, अभी क्लोज सेव के लिए हमने क्या मीनिंग पढ़ा था कि नैरो एस्केप, यानी कि जो खतरे से टकरा के बाल बाल बचना, मौत के मुंह से, है ना, वापस आ जाना, इस प्रकार की सिचुएशन वहां पर हो गई थी। तो the close shave has again forced the glare on the airport already under the scanner, यानी इस क्लोज सेव को जो स्कैनर लगे थे एयरपोर्ट के ऊपर, उन्होंने पहले ही इस खतरे को भांप लिया था, पहले ही वो जान गए थे लंबी निगाह से, है ना, उसने अपने जो स्कैनर से जो थे उन्होंने लंबी निगाह से देख लिया था, यानी कि दूरदृष्टि से, कि ये जो पक्षियों का झुंड है इससे कोई ना कोई दुर्घटना हो सकती है। In its landing approach path, यानी कि जो वो पाथ होता है जिसके ऊपर वो विमान उड़ता है, उसके बाद में टेक ऑफ करता है, उस पाथ के ऊपर उन्होंने देख लिया था कि कुछ ना कुछ, है ना, गड़बड़ी है, कुछ ना कुछ परेशानी, ऑब्स्टेकल आने वाला है।
The Airbus A three two zero, उस एयरबस का नंबर क्या था? ए तीन सौ बीस, कैरिंग एटी नाइन पैसेंजर। उसमें कितने पैसेंजर थे? नेवासी यानी कि है ना, 89 पैसेंजर थे एंड सिक्स क्रू मेंबर्स, और छह क्रू मेंबर थे। क्रू मेंबर का अर्थ होता है कि उस विमान के जो सदस्य थे, जो विमान की है ना उड़ाने वाले पायलट वगैरह सब उसमें आ गए। तो छह क्रू मेंबर थे और 89 पैसेंजर थे। Had started taxiing when the birds possibly attracted by the waste pile up near the airport. वो जो क्या कर रहे थे, वो सारे जो क्रू मेंबर थे और 89 पैसेंजर थे, वो अभी टैक्सिंग कर ही रहे थे। टैक्सिंग का अर्थ होता है कि बैठने की तैयारी कर ही रहे थे। व्हेन द बर्ड्स पॉसिबली, उसी समय जो बर्ड्स थे वो अट्रैक्टेड हो गए। अट्रैक्टेड हो गए यानी कि जो वहाँ पर एयरपोर्ट था, एयरपोर्ट के पास में गंदगी का, वेस्टेज का कोई ढेर लगा हुआ था, उस ढेर से पक्षी अट्रैक्ट होकर वहाँ पर आ गए थे। Crashed into the plane on the left around eight five A M, और उस प्लेन से टकरा गए कितने बजे? सुबह आठ बज के पाँच मिनट के आसपास। The pilot hit the brakes, pilot ने ब्रेक लगाया, bringing the plane to a screeching halt second before take off, यानी कि टेक ऑफ करने से पहले जैसे ब्रेक लगाया तो उसमें से बहुत ही स्क्रीचिंग, स्क्रीचिंग यानी कि अभी हमने पढ़ा था तेज है ना, लंबी कर्कश आवाज निकली, halt second before take off, यानी कि टेक ऑफ से कुछ सेकंड पहले ही उसको वहीं पर उस ब्रेक ने थाम दिया, जिसके कारण जैसे चूं जैसी आवाज निकलती है ना, जैसे प्लेन एकदम से रुकता है, ऐसी आवाज वहाँ पर निकली। आगे बढ़ते हैं। Sources said the plane would have been running at a speed of about 40 nautical miles 74 kilometer per hour at the time. जो सोर्सेस थे, जो सूत्र थे, वो उन्होंने बताया कि उस समय प्लेन जो है वो 40 नॉटिकल माइल्स यानी कि 74 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रहा था, उड़ रहा था, है ना। टेक ऑफ तो नहीं हुआ था, तो उड़ नहीं रहा था, वो दौड़ ही रहा था उस, जो है लैंडिंग अप्रोच के ऊपर। आगे बढ़ते हैं। Flight six E three eight five was scheduled to take off at eight ten A M for Delhi and onward to Hyderabad, Bangalore and Visakhapatnam. अभी जो फ्लाइट थी, इस फ्लाइट का क्रमांक था six E three eight five. इसका शेड्यूल क्या था कि ये टेक ऑफ करेगी 8:10 पर दिल्ली के लिए, उसके बाद में हैदराबाद जाएगी, फिर बेंगलोर, फिर विशाखापट्टनम जाएगी। The left hand side engine of the aircraft, जो लेफ्ट हैंड साइड का इंजन था एयरक्राफ्ट का, got damage after it was hit by the bird. पक्षियों के टकराने से है ना लेफ्ट हैंड साइड का जो इंजन था एयरक्राफ्ट का, विमान का, वो डैमेज हो गया था। There were no casualty fortunately, लेकिन भाग्य की बात यह है, है ना, सौभाग्य से कोई भी कैजुअलिटी नहीं। कैजुअलिटी वाला मीनिंग हमने देखा था, कैजुअलिटी का अर्थ होता है विक्टिम्स, यानी कि किसी को भी है ना कोई भी आहत नहीं हुआ, किसी भी प्रकार की हानि नहीं हुई। And all passengers were taken out of the aircraft immediately, और सारे पैसेंजर को तत्काल एयरक्राफ्ट से बाहर निकाल लिया गया। After the pilot took it to the parking bay, यानी कि इसके बाद पायलट ने क्या किया, पैसेंजर को निकालने के बाद उस जो एयरक्राफ्ट था उसको पार्किंग बे, यानी कि अभी हमने पढ़ा था कि ऐसी जगह जहाँ पर है ना हम अपने सामान को स्टोर कर सकते हैं, किसी जगह पर रख सकते हैं, उसको पार्किंग बे कहते हैं, वहाँ पर उसको छोड़ दिया। The aircraft has been grounded, aircraft को ग्राउंडेड कर दिया यानी कि वो टेक ऑफ करने से रोक दिया। And it will operate only after the safety engineers of IndiGo give a fit to fly certificate. और इस एयरक्राफ्ट को उस समय ही है ना उड़ने, उड़ान भरने के लिए सहमति दी जाएगी जब जो इंजीनियर्स आएँगे इंडिगो के और वो फिट टू फ्लाई सर्टिफिकेट देंगे, उसके बाद ही उस एयरक्राफ्ट को उड़ने की इजाजत दी जाएगी। And IndiGo sources source at Patna airport said all, और जो इंडिगो सोर्सेस थे यानी इंडिगो के सूत्र वाले थे जो है ना सदस्य थे, मेंबर थे, उन्होंने कहा कि पटना एयरपोर्ट पर all passengers were accommodate on other IndiGo flight, सारे पैसेंजर्स को है ना क्या कर दिया, इसमें अलग जगह पर है ना विधिवत विस्थापित कर दिया गया, एकोमोडेट कर दिया गया दूसरी इंडिगो फ्लाइट में। द सोर्स एडेड है ना, ये सभी गुप्त जो सूत्र थे उन्होंने ये बात बताई। अभी इंपॉर्टेंट वर्ड्स तो हम पहले ही देख चुके हैं, तो अब ये पैसेज हमारी समझ में आ गया कि जो है पटना में सुबह आठ बज के पाँच मिनट पर इंडिगो एयरबस का जो है एक लार्ज विमान था, उससे पक्षी टकरा गए, लेफ्ट हैंड साइड के इंजन को डैमेज कर दिया, उसमें 89 पैसेंजर थे, सारे पैसेंजर को सुरक्षित निकाल लिया गया, दूसरे जो एयरक्राफ्ट में शिफ्ट कर दिया गया। अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन हैं, उनको हम करेंगे। आई होप आपको ये पैसेज समझ में आ गया होगा, अब क्वेश्चन भी आपको समझ में आ ही गए होंगे। तो पहला क्वेश्चन करते हैं, close shave means, close shave का अर्थ होता है नैरो एस्केप। अभी हमने देखा था, यहाँ पर लिखा ये है ना narrow escape. Why did the birds fly into the plane, पक्षी जो थे वो प्लेन से क्यों टकरा गए, क्योंकि किससे अट्रैक्ट हो गए थे पक्षी, वहाँ पर क्या लगा था है ना, वेस्टेज का ढेर लगा हुआ था, ढेर पड़ा हुआ था, तो डी आएगा इसका। At the birds were attracted to the waste pile up near the airport. तीसरा है the passengers were allowed to get off the plane, जो पैसेंजर्स थे उनको प्लेन से गेट ऑफ क्यों किया गया, कैसे किया गया है ना, कैसे किया गया कि immediately after the plane was taken to the parking bay, यहाँ से सी वाला आएगा इसका। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है, द एयरबस इज, कैसा जो एयरबस था वो कैसा प्लेन था है ना, स्मॉल था, लार्ज था, तो लार्ज आएगा इसमें, ठीक। पांचवा लास्ट क्वेश्चन है इसमें, what happened to the plane after the passenger were taken off, plane का क्या हुआ जब सारे पैसेंजर उसमें से उतर गए, तो इट वाज ग्राउंडेड, उसको ग्राउंडेड कर दिया गया। तो फ्रेंड्स आई होप आपको सारे ही क्वेश्चन समझ में आ गए, पैसेज समझ में आ गया है। इसी प्रकार यदि आपको क्वेश्चन बैंक को अच्छे से डिटेल में समझना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
है ना, क्योंकि हम हर चीज़ को डिटेल में समझाने वाले हैं, है ना। आपकी एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण ये पैसेजेस हैं, क्योंकि इनसे आपकी प्रैक्टिस होगी। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पेपर में आने वाले हैं, लेकिन आपको एक आइडिया मिलेगा कि आप किस प्रकार पैसेज को सॉल्व करें, कैसे सोचें, कैसे, है ना, आंसर दें, और सारी चीज़ें आपकी समझ में आ जाएगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो को लाइक जरूर करें और सभी के साथ शेयर करते रहिए। Thank you very much.